स्टार्स एक दूसरे से दुश्मनी करके क्रियेट कर देते हैं जवर्दा संसने एक स्टार ने दूसरे स्टार्स से जब भी की है लड़ाई मीडिया ने वो खबर बार बार है दिखाई और इस ओवर हाइप ने स्टार्स की प्रॉब्लम्स है बढ़ाई और हर बार अपनी फाइट से जुड़े सवाल को फेस करते करते स्टार्स हो जाते हैं परिशान और लगता है अब इस परिशानी से बचने के लिए उन्होंने ढून लिया है एक रस्ता आसान कुछ टाइम पहले खबरें जोरो पर थी कि गुट बरी शारुक खान और अरजुन रामपाल के बीच रिफ्ट आ गया है कहा जाता है कि जब शारुक और प्रियांका के alleged affair के rumor strong थे तब अरजुन ने शारुक को इस बारे में advice देने की कोशिश की थी और S.A.K. को अरजुन के ये दखल अंदाजी कुछ पसंद नहीं आई Apparently, अरजुन की wife महर ने भी गौरी को influence करने की कोशिश की थी जिससे शारुक हो गए थे नाराज दोनों के बीच बात इतनी बिगड गई थी कि अरजुन और शारुक एक दूसरे को avoid करने लगे अनलम्मानी की party में दोनों ने एक दूसरे को greet तक नहीं किया शारुक ने रितिक की birthday party को भी skip किया because अरजुन was also attending the party with his wife Recently एक calendar launch पे अरजुन और शारुक ने अलग-अलग entry ली इन सभी बातों से दोनों good looking stars की bad vibes साफ पता चल रही थी मीडिया भी इस बात को काफ यू चाल रही थी पर लगता है ऐसे news से दोनों ही stars हो गए हैं परेशान और शायद सोच लिया कि अब वक्त है कि मीडिया के सवालों को कर दिया जाए शान हाल ही में अरजुन और शारुक एक ही जगा पे शूट कर रहे थे and when they bumped into each other, अरजुन ने किया शारुक को एक friendly wave शारुक ने भी प्यार से दिया अरजुन को response ये बात foreign media वालों के नजरों में आ गई और कही न गई इन दोनों की दुश्मनी की बात अठंडी पड़ गई सल्मान और शारुक की लंबी चल रही दुश्मनी कि ना जाने कितने चर्चे हुए होंगे सवाल कुछ इतने उठे कि शायद खुद सल्मान और शारुक जवाब देते देते थक गए तभी सल्मान को मिला मौका और वो अपने reality show पर अचानक शारुक की करने लगे धेर सारी तारी अब उनकी बातों से तो यही लग रहा था कि शायद दोनों खांस की war end की तरफ जा रही है या फिर शायद ये भी एक तरीका था ये दिखाने का कि अब दोनों की बीच दुश्मनी हो रही है कम इसलिए अब सवाल भी हो जाएंगे खताब शारुक के रिष्टे one of his best friends फरा खान से भी बिगडे थे इस दुश्मनी पर भी खूब सवाल खड़े हुए शारुक से बिगड़ते रिष्टे पर उठाते सवाल से शायद फरा बचना चाहाती थी इसलिए मौका मिलते ही वो जाप पहुंची शारुक के पास और अपैरेंटली शिरिश की तरफ से माफी मांग कर शारुक से बात को कर दिया रफा दफा और तब से मीडिया के सवाल भी हो गए हवा Recently rumors were ripe कि Anushka Sharma Katrina से उनकी सभी brand endorsements को चीनने की कोशिश कर रही थी जिसके लिए वो Katrina से भी कम प्राइस लेने के लिए तयार थी जब तक है जान के sets पर भी ये खबरे आएं की दोनों sexy ladies दे रही हैं एक दूसरे को cold shoulder अब इस catfight को मीडिया और भी juicy बनाकर create कर रही थी कुछ ज़्यादा ही है इससे पहले की बात और चाली जाती Anushka made a smart move by inviting Katrina to her latest film's premiere Katrina ने भी premiere में जाकर ये so-called दुश्मनी ठंडी होती दिखाए गौरी शारुख प्रियांका के episode में करन ने apparently गौरी का साथ देते हुए प्रियांका से छेर दी थी दुश्मनी Social networking site पर प्रियांका के खिलाफ comments करने के बाद करन और प्रियांका का rift openly media और public के सामने आ गया लेकिन फिर जल्दी करन ने situation को smartly संभालते हुए मीडिया के सामने प्रियांका को अपने birthday पर बुला कर ये दिखा दिया that all is well between the two फिर मीडिया ने आगे नहीं पूछा कैसे कब और क्यूँ बिगडे हुए रिष्टों पर बार बार उठते सवाल और मीडिया में बढ़ते हुए बवाल को स्टार्स के लिए जहलना शायद दुश्मनी निभाने से भी ज्यादा मुश्किल हो जाता है और शायद तभी जूटी दोस्ती की आड में असली दुश्मनी को छुपा कर स्टार ब्रिगेट सवालों के जंजाल से निजात पा जाती है साथ के दुस्ती और दुश्मनी का क्या है राज क्यू दुश्मन करते हैं फ्रेंशिप का आगाज Let's find out on party shati with our very own page 3 and Bollywood expert Simi Chandok Welcome to the show Simi. Hey Siprit Bollywood में ऐसा क्यू होता है कि अगर दुस्त दोस्त नहीं रहता तो दुश्मन भी दुश्मन नहीं रहता I think no it's more superficial तो अगर दुश्मनी होती भी है उन्हें बहुत भारी पर जाती है कि if you take an example जहां पर supposing if it's Shahrukh and Salman तो जब अपनी मुवी को प्रमोट करने जाते हैं and it so happens कि the media is just interested in their so-called war that's going on तो अगर एक star अपनी मुवी को प्रमोट करने जारा है अगर वहां पर media persons film में interest कम दिखाते हैं और वो उनके rivalry के बारे questions ज्यादा पूते हैं तो movie overshadow हो जाती है तो they probably realize कि हम इतना PR exercise करते हैं इतने लाखो करोनों रुपे हम खरचते हैं अपनी मुवी के characters को प्रमोट करने में जब वही प्रमोट नहीं होते हैं और हमारी दुष्मनी और हमारी दुष्मन प्रमोट होते हैं so it doesn't make sense so that's why I think now the stars have wisened up and they have understood that we have to keep our own अपनी दुष्मनी को behind the closed doors रखना पड़ेगा especially with Shahrukh Khan के साथ दो ऐसी दोस्तीस जूडी थी one is with Arjun Rampa और दूसरी Salman Khan ने जो शो में में मेंशन किया I think Shahrukh, poor guy, he's had a very tough year in 2012 jab that whole slapgate incident happened which I feel very sad about because उनों तो एक ने थपड मार लिया दूसरे थपड का लिया लेकिन Mumbai की पूरी nightlife तबाह कर दी इन दोनों ने अपने गुसे में आकर but they were very smart and wise about it I must give the credit to both Farah Khan and to Shahrukh because otherwise ये महीनों तक या सालों तक चलता रहता कि जब भी Farah की पिक्चर रिलीस होती या शीरिष की रिलीस होती या कुछ भी Shahrukh का, you know, a moment आता when he should have been talking about something else or promoting something else that's important in his career this whole slapgate incident would come up and jokes होते and, you know, there would have been so many taunts and mocking about all of this Likewise, rumors चल रहते कि Karan Johar and Shahrukh Khan are no longer close so Karan Johar made a very diplomatic statement in the press and then of course उनोंने ये भी लिग कर वा दिया कि वो दुबाय अकटे जा रहे है and लेकिन खबर यहां चुपती नहीं है फिर एक स्टोरी आया कि Karan Johar दुबाय में थे उस्वप लेकिन उनोंने शारुक की पाटी वहां अटें नहीं की but still एक obvious attempt दिख रहा है कि आजकल स्टार्स जब उनकी रिलेशन्शिप में तनाव आ जाता है तो उसे छुपाने की कोशिश जरूर करते हैं जैसे अब हम करन और शारुक की भी बात करते हैं likewise you know there was this whole thing that Karan is not Karan and Priyanka are no longer the same because Karan was supposedly closer to Shahrukh and the whole thing savored and then of course Priyanka kind of we hear you know got her good friend Uday Chopra to get her and Karan Johar to patch up just like a couple of days before his big birthday party and you know what Karan made sure that the media was present at his birthday party when Priyanka Chopra arrived there on 1230 in the night and he kept telling the press there's something special for you there's a surprise for you so he did make sure that the media was present outside the venue to capture her pictures which means he was smart enough to send the message out to the media that hey Priyanka Chopra and me have patched up photos and then go home Salman Khan recently mentioned something in reality show do you think that was a show off or that was real? Certain contestants did make a mention about Shahrukh Khan that they were cast probably you know they were trying to take the credit of in a way giving some fame you know in his first few years of stardom or trying to make it to stardom that's the irony when they have a rivalry or the enemy they have to reach their rival there's a rival there's no mention of their brother's there's no mention of their girlfriend's there's no mention of their best friends I'm not talking about I'm not talking about I'm standing in the third so hey Supri how are you doing? you know it's very confusing so I think Shahrukh is being pretty decent and I don't think Shahrukh is that bitter or vindictive you know he's just probably okay yeah he's more expressive that's about it let's now move on to the women then they are no different very recently we have Anushka and Katrina yes I think you know there was a lot of rivalry when they did the movie together so it was like okay there are cold wives and everything and Anushka did a very smart thing she invited Katrina for the screening of the movie and she put all the rumors to rest I think stars have learnt very smartly so from promotional attraction it becomes media distraction altogether absolutely